Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं उत्तोलक और जिसे Lever कहते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप डीएलएड कर रहे हो, डीएलएड सेकेंड सेमेस्टर में हो, तो साइंस में ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके एग्जाम में आता है। एंड येस, अगर आप टीईटी यानी सुपर टेट, यूपी टेट की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है। इससे एक दो क्वेश्चन आते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। उत्तोलक क्या होता है, Lever क्या होता है? उत्तोलक एक सीधी या टेढ़ी दृढ़ छड़ होती है, एक प्रकार का लॉन्ग स्टिक होता है जो क्या करता है, जो किसी निश्चित बिंदु के चारों तरफ स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है। तो ये एक स्टिक होता है जो किसी निश्चित बिंदु के चारों तरफ क्या किया जा सकता है, घूम सकता है। मतलब इसको हम कह सकते हैं Lever is basically a long stick that you can push और पुल अगेंस्ट टू मूव समथिंग। यानी किसी बिंदु के चारों तरफ घुमाने, घुमा सकते हो किसी स्टिक को, उसको कहते हैं उत्तोलक। तो उत्तोलक क्या होता है, एक सीधी या टेढ़ी दृढ़ छड़ होती है जो किसी निश्चित बिंदु के चारों तरफ स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है। या तो इस बिंदु से यहाँ से चारों तरफ इसको घुमाइए घूम सकती है, या फिर सेंटर से घूम सकती है चारों तरफ। यहाँ पे इस तरीके से दोनों तरफ होगा तो यहाँ से चारों तरफ घूम सकती है, तो इसको कहते हैं उत्तोलक। उत्तोलक जो होता है इसके थ्री पॉइंट्स होते हैं, यानी इसमें तीन पार्ट होते हैं, तीन बिंदु होते हैं, वो डिस्कस करेंगे। आलम्ब, जिसे वो फलक्रम कहते हैं, क्या कहते हैं, फलक्रम इंग्लिश में कहते हैं और हिंदी में आलम्ब कहते हैं। तो जिस निश्चित बिंदु के चारों तरफ उत्तोलक की छड़ स्वतंत्रता पूर्वक घूम सकती है उसे आलम्ब कहते हैं। निश्चित बिंदु का मतलब क्या है, कोई फिक्स्ड पॉइंट होगा जिसके चारों तरफ वो जो स्टिक होता है, स्टिक ही तो बोला हमने, उत्तोलक की जो छड़ होती है वो क्या घूम सकती है, तो उसको हम कहते हैं आलम या फलक्रम कहते हैं। तो मैंने आपको बताया कि कोई ये बिंदु है यहाँ पे और ये छड़ है, तो इस बिंदु के चारों तरफ जो घूम सकती है स्वतंत्रता पूर्वक उसको कहते हैं, इस बिंदु को कहते हैं, फिक्स पॉइंट को कहते हैं फलक्रम। या फिर ये साइड में भी हो सकता है और सेंटर में भी हो सकता है और इसके चारों तरफ घूम सकती है, यानी वो बिंदु है जो फिक्स बिंदु है जिसके चारों तरफ वो उत्तोलक की जो छड़ है वो स्वतंत्रतापूर्वक घूम सकती है, तो इसको फलक्रम कहते हैं। नेक्स्ट है आयास। आयास को हिंदी में एफर्ट कहते हैं, वैसे तो प्रयास कहना चाहिए, आयास है। आयास को हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में एफर्ट कहते हैं। तो एफर्ट क्या होता है, उत्तोलक को उपयोग में लाने के लिए उस पर जो बल लगाया जाता है उसे आयास कहते हैं। यानी उत्तोलक को घुमाने के लिए, उसको यूज़ करने के लिए, उसका उपयोग करने के लिए उस पर जो फोर्स लगाया जाता है उसको हम एफर्ट कहते हैं। एफर्ट का मतलब ही होता है किसी चीज़ पे कुछ जोर लगाना, बल लगाना, ठीक है। नेक्स्ट है भार, लोड क्या होता है? लोड बेसिकली कोई वेट है जिसमें कुछ लोड होता है, यानी हम किसी चीज़ पे कोई लोड करते हैं तो ऑब्वियसली कोई ऑब्जेक्ट हो जा होगा जिसमें कोई भार होगा। तो लोड का मतलब है उत्तोल उत्तोलक के द्वारा जो भार उठाया जाता है उसे भार कहते हैं।
ठीक है, उसे भार कहते हैं। तो उत्तोलक जिस पे फोर्स लगाता है, जिस ऑब्जेक्ट पे फोर्स लगाता है उसको लोड कहते हैं, ठीक है। जिस पॉइंट पे फोर्स लगाता है उसको हम लोड कहते हैं। तो तीन बातें आपको समझ आई। एक तो फलक्रम होता है। फलक्रम क्या होता है? वो पॉइंट होता है जिसके चारों तरफ जो उत्तोलक की छड़ होती है वो घूमती है। अब जो हम फोर्स लगाते हैं उत्तोलक की छड़ पे, जो उसको उपयोग करने के लिए जो हम फोर्स लगाते हैं उसको हमने बोला एफर्ट किया हमने। अब जिस पॉइंट पे हम फोर्स लगा रहे हैं उसको हम लोड कहेंगे, यानी जिस पॉइंट पे हम लगा रहे हैं फोर्स उसको हम लोड कहेंगे, जिसके लिए लगा रहे हैं। तो आलंब को हमने फलक्रम कहा था, फलक्रम को हम एफ से इंडिकेट करते हैं। किससे इंडिकेट करते हैं? एफ से। तो बेसिकली आपका फलक्रम को हम एफ से इंडिकेट करते हैं, एफर्ट यानी आयास को हम ई से करते हैं और वेट को हम यानी लोड को हम डब्ल्यू से दर्शाते हैं, ठीक है। तो लीवर जो है, लीवर जो होते हैं बल आघूर्ण के सिद्धांत पर क्या कार्य करता है, टॉर्क के सिद्धांत पे कार्य करता है। और टॉर्क क्या होता है कि फोर्स द्वारा अगर हम किसी वस्तु को क्या कर सकते हैं, किसी अक्ष के चारों तरफ घुमा सकते हैं, घुमाने की जो प्रवृत्ति होती है, टेंडेंसी होती है, उसको टॉर्क कहते हैं। तो ये बल आघूर्ण के सिद्धांत पर कार्य करता है। और अतः यदि उत्तोलक क्षैतिज अवस्था में हो तो, अगर हॉरिजॉन्टल हो तो हम यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आपकी ये उत्तोलक की छड़ हो सकती है सपोज, एंड आपका एक टाइप एक तरफ आपका लोड है और आलंब बीच में है यहाँ पे। अभी हम ये भी डिस्कस करेंगे ये कौन सा हो सकता है, यानी टाइप ऑफ Lever डिस्कस करेंगे तो उसमें हम देखेंगे। तो आलंब जो होता है, फलक्रम क्या होता है, वो बिंदु होता है जिसके चारों तरफ ये आपका घूमता है, और आयास ने आप यहाँ पे फोर्स लगा रहे हो, ठीक है, और ये आपका वेट है जिसको भार है, जिस जो एफर्ट लग रहा है इसी पे लग रहा है, ठीक है, इसी को उठाने के लिए लग रहा है समझिए। तो इनके बीच की जो दूरी है डी टू हो गई और इनके बीच की जो दूरी है यहाँ से यहाँ तक की डी वन हो गई। तो आघूर्ण के सिद्धांत द्वारा हम कहेंगे लगाया गया बल, बल की भुजा इज इक्वल टू उठाया गया भार, भार की भुजा। तो जो मैकेनिकल एडवांटेज होगा, जो यांत्रिक लाभ होता है, वो उठाया गया भार हो गया और लगाया गया बल होगा। क्या होगा? उठाया गया भार और लगाया गया बल होगा। तो उठाया गया भार आप यहाँ पे देखेंगे, उठाया गया भार आपका डी वन, डी टू और लगाया गया बल, आप लगाया गया बल लगा सकते हैं, आप कौन सा बल लगा रहे हो तो उस पर कौन सा बल लगा रहे हो वो बता सकते हो, और लगाया गया भार ये आपका होता है, ठीक है।
हाँ, उठाया गया भार आपका हो जाएगा ये पूरा डी टू हो गया, ये भार आप यहाँ पे लगा रहे हो तो डी टू हो गया, और लगाया गया भार आपका, लगाया गया भार आपका यहाँ पे डी वन हो गया। ओके, तो, तो आपका M A equal to D one upon D two हो जाएगा। चलिए उत्तोलक के प्रकार की बात करते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। उत्तोलक के प्रकार क्या होते हैं, तो टाइप्स पढ़ेंगे हम। और ये जो डेरिवेशन यहाँ पे किया गया है इसको, इसी को कंसीडर करिए, ठीक है, इसी को कंसीडर करिए M is equal to D two upon D one. तो लीवर जो होता है, लीवर थ्री टाइप्स का होता है एंड उत्तोलक जो होता है तीन प्रकार का होता है, ठीक है। उत्तोलक तीन प्रकार का होता है, एक तो होता है प्रथम श्रेणी का उत्तोलक, दूसरा द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक जिसे सेकंड क्लास लीवर कहते हैं, first class lever, second class lever, और तीसरा होता है तृतीय श्रेणी का उत्तोलक, थर्ड क्लास लीवर। तो इसको थोड़ा डिटेल में देखते हैं, ठीक है। जो आपके एग्ज़ाम में बेसिकली आपके एग्ज़ाम में ये फॉर्मूला और ये डेरिवेशन नहीं आता है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता रही हूँ, उस पॉइंट से मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि उसमें न्यूमेरिकल्स नहीं आते हैं और डायरेक्टली आपसे एग्जाम्पल पूछ लेता है कि फर्स्ट क्लास लीवर कौन सा है, सेकंड क्लास लीवर का एग्जाम्पल दे दिया, उसके बाद आपसे पूछेगा वो किस क्लास में आता है। तो फर्स्ट क्लास लीवर या प्रथम श्रेणी का उत्तोलक क्या होता है, इसमें आप समझिए कि इस वर्ग के उत्तोलक में जो आलम्ब होता है यानी फिक्स्ड पॉइंट होता है, फर्क, फलक्रम जो होता है, आयास जो कि हमने एफर्ट डाला था और भार यानी डब्लू जो लोड है उसके बीच में होता है। बीच में क्या हो रहा है यहाँ पे, फलक्रम, फिक्स पॉइंट जो है वो बीच में होता है, इसकी वजह से इसको हम फर्स्ट श्रेणी में रखते हैं। और इस प्रकार के उत्तोलकों में यांत्रिक लाभ एक से अधिक या एक के बराबर या एक से कम भी हो सकता है, यानी मैकेनिकल एडवांटेज जो है वो एक से अधिक भी हो सकता है, एक से कम भी हो सकता है, ठीक है, या बराबर भी हो सकता है। उदाहरण इसमें आपका सीजर आता है, कैंची, प्लास, सीसा, झूला, साइकिल, हैंड पंप आदि, ये एग्जाम्पल आप याद कर लेना। तो कैसे समझेंगे क्या बीच में आता है, एग्जाम्पल से भी समझेंगे। तो जो फिक्स्ड पॉइंट होता है, फलक्रम होता है, वो सेंटर में होता है और ये फलक्रम भार और आयास के बीच में होता है, एफर्ट और वेट के बीच में होता है, इसीलिए इसे फर्स्ट क्लास लीवर कहते हैं। याद आप कर लेना इसे, एफ हमेशा इसमें बीच में होता है। और इसमें आघूर्ण के सिद्धांत से जो फॉर्मूला बनता है मैकेनिकल एडवांटेज जो है वो आप ये नोट कर लीजिएगा। यहाँ पे इसमें मैकेनिकल एडवांटेज जो, जो होगा डब्लू अपान ई होगा। डब्लू का मतलब यहाँ पे भार हो गया और ई का मतलब एफर्ट हो गया, लगाया गया भार और लगाया गया बल, आपका यही फॉर्मूला था मैकेनिकल। यहाँ पे ये देख सकते हैं लगाया गया भार आपका क्या है, ए हो गया, सॉरी हाँ, लगाया गया भार आप डब्लू क्या है, ए है, बी है, और लगाया गया बल ए है, ठीक है, वो याद कर लीजिए आप। ये ये फॉर्मूला आप याद कर लेना, जैसे अभी हमने पढ़ा था ना D two upon D one, तो जो डब्लू है आपका यहाँ पे लगाया गया भार है, लगाया भार का मतलब जो आप फोर्स लगा रहे हो, फोर्स आपको क्या कहते हैं, फोर्स को हम एफर्ट कहते हैं, तो एफर्ट लगा रहे हो तो एफर्ट आपका यहाँ पे बी दिया गया है, ये बी है, यहाँ से यहाँ तक बी है, तो आप बी लिख दे रहे हो। फिर यहाँ पे लगाया गया बल, बल जो लग रहा है यहाँ पे बाहर पे जो बल यहाँ से यहाँ तक लग रहा है वो ए है, तो हमने D two upon D one पढ़ा था, उसी तरीके से यहाँ पे बी अपॉन ए हो जाएगा, ठीक है, ये फॉर्मूला हो जाएगा। तो कुछ एग्जाम्पल से समझते हैं इसका। एग्जाम्पल में हमने डिस्कस किया सीजर होता है इसमें, और हैंड पंप होता है, झूला होता है, साइकिल होता है, और जो प्लायर्स होते हैं ना वो भी इसी में आते हैं। सीसॉ जो झूला होता है ना, जैसे आपने ये झूला पढ़ा होगा, झूला देखा होगा ये भी, कि इधर से बच्चे बैठ जाते हैं, एक बच्चा इधर भी बैठ जाता है, ये फरकुलम बीच में हो जाता है। तो फिक्स फरकुलम हमने देखा कि बीच में होता है, तो ये सीजर क्या है, ये फर्स्ट सीरीज़ का है, फर्स्ट क्लास का एग्जाम्पल है। तो ये बीच का जो है ये फल, फलक्रम हो जाएगा, ठीक है। और आप एफर्ट लगा रहे हो कहाँ पे, जो बल लगा रहे हो आप इस पे लगा रहे हो, और जो आप लोड कर रहे हो यहाँ पे कपड़ा भी रख देते हो तो लोड होता है यहाँ पे, तो ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, जब भी फलक्रम सेंटर में होगा आयास और आ, लोड के बीच में, तब उसको हम फर्स्ट क्लास में रखेंगे। तो ये किसका एग्जाम्पल है, पहले क्लास का। एंड हाँ, जितने भी एग्जाम्पल्स हैं ना उसको एकदम याद कर लीजिए। याद करने का मतलब है उसको रटना नहीं है, उसको समझ के अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लीजिए, because ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट कम टू द द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक, यानी सेकेंड क्लास जो लीवर है उसको डिस्कस करेंगे। इस वर्ग के उत्तोलक में आलंब जो होता है, आलंब का मतलब क्या होता है यहाँ पे, फलक्रम होता है, फलक्रम मतलब फिक्स्ड पॉइंट। और जो आयाम होता है, आयाम जो हम एफर्ट लगा रहे हैं, अब एफर्ट के बीच भार होता है, मतलब तो यहाँ पे देखिए क्या होता है, आलंब और आयाम के बीच में, एफ और ई एफ के बीच में आपका डब्लू होता है, ठीक है। इस तरीके से समझिए, जो आलंब होता है अब साइड में हो जाएगा, बीच में नहीं होगा। अब बीच में आपका लोड आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के जो उत्तोलक होते हैं उनको हम द्वितीय श्रेणी में रखते हैं। और इस प्रकार के उत्तोलक में जो होती है यांत्रिक लाभ सदैव एक से अधिक होता है, मैकेनिकल एनर्जी बहुत एक से अधिक होती है कह सकते हैं। इसके एग्जाम्पल में जो सरौता होता है, जो मैंगो कटर होता है, जो मैंगो कट करने के लिए यूज़ किया जाता है, और नट क्रैकर्स जो होते हैं वो भी आते हैं, नींबू निचोड़ने की जो मशीन होती है वो भी इसके अंदर आता है, क्योंकि लोड जब बीच में आएगा और एक पहिए का कूड़ा ढोने की जो गाड़ी होती है इसी के अंदर आती है, ठीक है, पहिए वाली जो गाड़ी होती है इसी के अंदर आती है। और एक और एग्जांपल मैं आपको बताना भूल गई थी, फर्स्ट क्लास में, फर्स्ट क्लास में ना हैमर भी आता है, हथौड़ा जो होता है ना वो फर्स्ट क्लास में आता है। तो ये कैसे समझेंगे, समझिए कि इसमें कहा था कि जो भार होता है वो बीच में होता है, जबकि आयास और लोड साइड में होता है। तो आलंब मतलब आयास और आलंब, देखिए फर, जो फलक्रम है ये साइड में है, जो फिक्स्ड पॉइंट है साइड में है, और लोड बीच में है, और आयास जो है, जो एफर्ट है वो भी साइड में है, तो उसके बीच में लोड है। इसमें जो फॉर्मूला यूज़ हो रहा है आघूर्ण का सिद्धांत जो देख सकते हैं, इसमें जो आयास है वो बी है और यहाँ पे जो बल लग रहा है, तो आपने पढ़ा था भार लगाया गया भार और लगाया गया बल, तो बी और अपॉन ए हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल को हम इमेज के थ्रू समझते हैं। आपको मैंने बताया जो कूड़े फेंकने वाली गाड़ी होती है ये वाला आपने देखा होगा, तो आपने कभी ऑब्जर्व किया है ये कैसा होता है, कौन सी क्लास में आएगा? सेकेंड क्लास में, सेकेंड क्लास Lever में आएगा। क्यों? क्योंकि जो लोड है हमेशा देखिए ये, ये पहिया है साइड में जो कि एक फिक्स पॉइंट है, लोड हमेशा बीच में आता है, ठीक है। तो लोड बीच में आ रहा है और ये आप यहाँ से आप अपना एफर्ट लगाते हैं, तो इसकी वजह से इसको सेकंड क्लास में रखा गया है। और भी एग्जाम्पल है, ये नेट, ये नींबू निचोड़ने वाली जो मशीन हमने बात की, ये किसमें आएगा? ये भी आपका किसमें आएगा? सेकंड क्लास में आएगा। क्यों? क्योंकि ये जो पॉइंट है ये फिक्स पॉइंट है, इसको फलक्रम कहते हैं, और फलक्रम के बीच में और आभास के बीच में, यानी यार फोर्स आप यहाँ पे लगा रहे हो और जो लोड है आप नींबू यहाँ पे डालोगे तो भार यहाँ पे है, इसकी वजह से ये सेकेंड क्लास में आएगा। ओके, अब हम बात करेंगे थर्ड क्लास Lever की, यानी तृतीय श्रेणी का उत्तोल, उत्तोलक क्या होता है। इस वर्ग के उत्तोलक में जो आलंब होता है, फलक्रम जो होता है तथा भार के बीच में एफर्ट लगाया जाता है। एफर्ट यहाँ पे बीच में अब लगता है, यानी अब आपको बीच में बल लगाना पड़ेगा, बीच में प्रेस करना पड़ेगा, जबकि जो आप आलंब रहेगा और जो लोड होगा वो साइड में होगा, लेकिन आप अब बीच में पकड़ोगे तो आपको ऐसी कोई भी मशीन जो दिखे, आप देख रहे हो कि एक फिक्स पॉइंट पे है और बीच में आप उस पर बल लगा रहे हो, तो समझ लेना वो थर्ड क्लास में आएगा। इसका एग्जाम्पल है जैसे चिमटा यूज़ होता है, किसान का हल और मनुष्य का हाथ जो है वो भी इसी का एग्जाम्पल है। कैसे? जब आप किसी भी दीवार पे फोर्स लगाते हो, ठीक है, तो आप अपने बीच का जो पाम होता है उसको दबाते हो, ठीक है, इस तरीके से समझ सकते हैं। मनुष्य का हाथ भी इसी तरीके से आता है, क्योंकि हम आ, कह सकते हैं बीच का लगाते हैं ना, किसी को पुश पुल करने के लिए भी हम बीच का बल लगाते हैं, हम बीच में जो पाम होता है उस पर बल लगाते हैं, उस पर हम अपना एफर्ट डालते हैं। तो इस तरीके से एग्जाम्पल, इसका एग्जाम्पल और भी हो सकता है। इसका एग्जाम्पल स्टेपलर भी होता है, जो हम स्टेपलर घर पे यूज़ करते हैं ना, पिन कर, करने के लिए पिन यूज़ करते हैं। और ये फिशिंग रॉड भी इसी का एग्जाम्पल होता है, स्टेपलर और फिशिंग रॉड भी इसका एग्जाम्पल है। एंड इसमें आप यहाँ पे देख सकते हो जो आलम्ब है वो साइड में है और भार भी साइड में है, और जो आप एफर्ट लगा रहे हो यहाँ पे बीच में लगेगा। तो आघूर्ण का सिद्धांत यहाँ ये लगेगा, यहाँ पे फॉर्मूला देख लीजिएगा, मैकेनिकल जो होता है ये बी अपॉन ए होता है, डब्ल्यू ई अपॉन बी होता है, ये फॉर्मूला होता है। और इसका एग्जाम्पल भी हम देखेंगे। तो इसके एग्जाम्पल में हमने बात की कि हम कौन-कौन से एग्जाम्पल इसमें हम देख सकते हैं। ये I think ये तो ये किसका एग्जाम्पल है आप बताइए, कौन सी क्लास का एग्जाम्पल होगा ये? ये आपने सेकंड क्लास में पढ़ा। क्यों? जो आप लोड लगा रहे थे वो बीच में लगा रहे हो, और जो पॉइंट है फलक्रम साइड है और एफर्ट यहाँ पे है, इसकी वजह से ये आपका सेकंड क्लास में आएगा। ये कौन सी क्लास में आएगा? थर्ड क्लास में। क्यों? थर्ड क्लास में आपने पढ़ा था जो आप एफर्ट लगा रहे हो तृतीय वाले में, वो आप बीच में लगा रहे हो, जो आपका ये आपका फलक्रम होगा, जो भी फिक्स पॉइंट होगा वो आपका फलक्रम होगा। फलक्रम को हिंदी में आलम्ब कहते हैं। ये एफ हो गया, आप यहाँ पे एफर्ट लगा रहे हो और लोड आपका यहाँ पे है, कोई चीज़ आपकी कॉपी वगैरह यहाँ पे रखी जाती है, तो ये थर्ड क्लास में आ गया। अदर एग्जाम्पल भी है चिमटा वाला। चिमटा जैसे कि आपके घर में कोई भी रोटी बनाते हैं, आपने बनाया होगा, तो आप देखोगे ये फिक्स पॉइंट हमेशा आपका फलक्रम होगा, और फलक्रम आप चिमटे को साइड से यहाँ से नहीं पकड़ते हो, बीच में दबाते हो, तो आप एफर्ट यहाँ पे लगा रहे हो, और एफर्ट मतलब आपका आयाम यहाँ पे है, आयास सॉरी आयास यहाँ पे है, और जो आलम्ब है यहाँ पे, और भार यहाँ पे रहेगा, रोटी आपकी यहाँ पे होगी। तो ये भी क्या है, थर्ड क्लास का एग्जाम्पल है। आप इस तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो ये जो वीडियो है, ये जो चैप्टर है यहीं पे ख़त्म होता है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम डिस्कस करते हैं।
ये कुछ क्वेश्चन है जो आपको आंसर करने हैं। अगर आपको आंसर आ रहा है, क्योंकि अभी हमने पूरा चैप्टर पढ़ा है, तो आप अब कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो कि इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, तीन चार क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आते हैं जनरली, आप डीएलएड कर रहे हो तो। उत्तोलक कितने प्रकार के, बहुत बेसिक क्वेश्चन है जिसको आपको आंसर करना है। ठीक है, अगर आपने अभी पढ़ा है, पूरा वीडियो देखा है तो आप ज़रूर आंसर कर दोगे। द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक कौन सा है, द्वितीय श्रेणी में क्या होता है, आपको एक ट्रिक याद करना है, F W E, F W E, ये सेंटर में जो होगा उसको याद करना है। फलक्रम, अगर फर्स्ट श्रेणी में फलक्रम बीच में है यानी आलंब बीच में है, फिक्स्ड पॉइंट बीच में है। अगर डब्लू यानी लोड बीच में है और जो एफर्ट है आप बीच में लगा रहे हो तो उसको हम थर्ड श्रेणी में रखेंगे, डब्लू वाला सेकेंड श्रेणी में। या फिर इस तरीके से याद कर सकते हो ट्रिक में, आ भा आ, आभा, आभा अगर लिखोगे इसको तो ऐसे लिखते हो आभा। आभा मतलब जब भी आपको आए पहला आलंब जो होगा वो बीच में होगा, भ या आपका भार बीच में होगा, और तीसरा जो होगा आप आयास लगाओगे। तो इस तरीके से भी याद कर सकते हो आभा। ऐसे आ को खींच के ले जाओ तो आप समझ जाओगे, नहीं तो आभा लिखोगे तो नहीं समझ आएगा, आ की मात्रा होती है। तो अब आते हैं द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक क्या होता है, आपको यहाँ पे बताना है। एक एक एग्जाम्पल को आप कंसेप्ट फिक्स करिए कौन सा बीच में होता है। एंड, uh, ये क्वेश्चन है प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है, ये आपको आंसर कमेंट सेक्शन में देना है। तो ये क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म होता है। एंड I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please do like, share and subscribe.